हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta official. इस वीडियो में हम बात करेंगे sooryavanshi के रिलीज के बारे में, लेकिन सबसे पहले आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो को देखने के बाद जरूर कीजिएगा। तो sooryavanshi kab release hogi? That's the million dollar question. Actually डेढ़ दो महीने पहले reliance entertainment की अंदर की खबर ये थी कि सेकेंड अप्रैल को sooryavanshi release होगी and that would be the first major release post lockdown. लेकिन अब ये दावे के साथ नहीं कहा जा सकता है कि सेकेंड अप्रैल को sooryavanshi release होगी। इनफैक्ट हमने कुछ समय पहले रिलीजेस का एक वीडियो बनाया था, releases from March to December 2021। उसमें हमने sooryavanshi का नाम नहीं लिया था। आप में से बहुत लोगों ने ये कहा था कि जब इतनी सारी फिल्मों की रिलीज डेट्स हमने announce कर दी है तो sooryavanshi की क्यों नहीं। एक्चुअली हमने कोई release date announce नहीं की, we just put together all the release dates जो उन फिल्मों के प्रोड्यूसर्स ने announce की थी। और क्योंकि reliance entertainment ने ऑफिशियली sooryavanshi की release date नहीं announce की थी, तो हमको लगा था कि उसकी release date हम ऐलान करें कि सेकेंड अप्रैल है, वो गलत होगा। एक्चुअली sooryavanshi के मेकर्स अभी भी कन्विंस नहीं है कि पब्लिक सिनेमा में आएगी या नहीं आएगी। आप तो जानते हैं बहुत कम पब्लिक सिनेमाज जा रही है for fear of the corona virus. Actually Yashraj films ने अपनी फिल्मों की release डेट्स announce की सबसे पहले आफ्टर the lockdown, जैसे कि संदीप और पिंकी फरार, shamshera, bunty aur babli2,
jayesh bhai jordaar,
prithviraj, इन सब की release डेट्स announce की। और उसके बाद धीरे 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 धीरे, इनफैक्ट धीरे धीरे नहीं, बहुत जल्द yashraj films के बाद बाकी प्रोड्यूसर्स ने भी अपनी फिल्मों की रिलीज announce की। किसी की दो फिल्मों की अनाउंसमेंट आ गई, किसी की एक फिल्म की, किसी की तीन फिल्म की, तो ऐसे करके धड़ाधड़ धड़ाधड़ लाइन लग गई। अब ये सब रिलीज डेट्स announce तो हो चुकी है, लेकिन it pre supposes कि पब्लिक भारी संख्या में सिनेमा घर में आएगी। उसके बाद क्या हुआ, ये सारी रिलीज डेट्स announce हुई, लेकिन उसके बाद ऐसा लगा कि कोरोना वायरस का आउटब्रेक वापस होने जा रहा है। अभी भी मेडिकली ये नहीं कहा जा सकता है कि सेकेंड आउटब्रेक है या different, uh, strains of corona virus है, and it is not as alarming as it was when the lockdown had started. March, April, May, June, July, August, September, इन महीनों की तरह अलार्मिंग नहीं है, लेकिन एक फियर है और इसलिए अब क्वेश्चन मार्क आ गया है इन सब रिलीज डेट्स पर। And Reliance Entertainment is also concerned, ना सिर्फ इस वजह से कि सेकेंड आउटब्रेक की गुंजाइश है, सेकेंड आउटब्रेक की आशंका है, लेकिन इसलिए भी कि क्या पब्लिक अभी भी सेकेंड आउटब्रेक हो या ना हो, अभी भी तैयार है सिनेमा घर में दो, ढाई, तीन घंटे बैठने के लिए to see a film. And इसलिए roohi जो 11 मार्च को रिलीज होने जा रही है, that is the first major release, star cast release after 100% occupancy has been announced या has been allowed by the centre. Of course उसके बाद भी कई स्टेट गवर्नमेंट्स ने 100% ऑक्यूपेंसी सिनेमाज के लिए अलाउ नहीं की है। मिसाल के तौर पर महाराष्ट्र में एंड देयरफॉर मुंबई में 100% ऑक्यूपेंसी अलाउड नहीं है। अभी भी सिनेमाज को 50% ऑक्यूपेंसी पर ऑपरेट करना अलाउड है in Bombay, in Maharashtra, in Mumbai. लेकिन कई स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, उन्होंने अपने अपने प्रांतों में शत प्रतिशत ऑक्यूपेंसी अलाउ कर दी है। तो Roohi will be the first film to release after 100% occupancy has been allowed. और इस वजह से पूरे ट्रेड की नजरें roohi पर टिकी हुई है। roohi के कलेक्शंस किस प्रकार के होते हैं? Of course one doesn't expect कि जहां पर 100% ऑक्यूपेंसी है वहां पर roohi के कलेक्शंस 100% होंगे, वो कोई नहीं कहता है। मगर क्या वो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी एंड फरवरी की रिलीजेस से ज्यादा ऑक्यूपेंसी इकट्ठा कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, वो सवाल है। और शायद इस वजह से sooryavanshi की release date announce नहीं हुई है, because वो क्वेश्चन आंसर होगा इलेवेंथ मार्च को। अगर इलेवेंथ मार्च को roohi की ओपनिंग टेरिफिक लगती है, terrific in relative terms, terrific in comparative terms, यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर एंड जनवरी की फिल्मों से कई ज्यादा ओपनिंग लगती है, तो, तो फिर एस्टैब्लिश हो गया है कि पब्लिक अब पूरी तरह से सिनेमाघर में आने के लिए तैयार है। अब आप कहेंगे roohi और sooryavanshi में क्या कंपैरिजन? ऑफ कोर्स दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन roohi में अगर जो फिल्में अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी एंड फरवरी 2021, 2020 के लास्ट तीन महीने एंड 2021 के फर्स्ट टू मंथ्स, उन फिल्मों में जितनी पब्लिक आई उससे कई ज्यादा roohi के लिए आती है, तो ये एस्टैब्लिश हो जाता है कि जब sooryavanshi release होगी भारी संख्या में पब्लिक आएगी, because it would prove that public अब पूरी तरह से सिनेमाघर में आने के लिए तैयार है। नहीं तो without the release of Roohi या before the release of Roohi किसी को खबर नहीं है कि कितना बदलाव लोगों की सोच में आया है और कितनी तैयार पब्लिक है अब सिनेमाघर में आने के लिए। और इसलिए sooryavanshi ki release date still remains a mystery. वैसे आपको बता दें कि मल्टीप्लेक्सेस एंड reliance entertainment के बीच में अभी भी निगोशिएशंस 100% सेटल नहीं हुए हैं। 100% जो प्रॉब्लम्स थी revenue sharing and, uh, exclusive theatrical window को लेकर, वो पूरी तरह से सेटल नहीं है, लेकिन वो स्लो निगोशिएशंस चल रहे हैं because अभी तक reliance entertainment ने ये तय नहीं किया है कि वो sooryavanshi को किस वीक या किस डे पे लेकर आना चाहते हैं। जैसे ही 100% तय हो जाए कि हमें इस डेट को आना है, फिल्म को इस डेट को रिलीज करना है, ऑफ कोर्स निगोशिएशंस की स्पीड 10 गुनी बढ़ जाएगी and finally things will settle.
यानी ये जो मैटर है, मसला है दो तीन इश्यूज को लेकर, वो सेटल तो होगा ही, लेकिन डिले इसलिए हो रहा है because Reliance Entertainment itself is not sure whether they want to come on second April
या किसी और डेट को। और किसी और डेट यानी अगर अप्रैल सेकंड को नहीं आती है तो probably it would go to July, because April second के कुछ हफ्तों बाद रमजान शुरू होगा, उसके बाद ईद पर राधे आएगी, उसके तीन हफ्ते बाद रिलायंस की ही 83 आएगी, तो राधे से पहले रमजान में नहीं आएगी sooryavanshi, राधे के बाद और 83 के पहले नहीं आ सकती है because it would be sandwiched between two films, यानी it will go to July.
Of course ये सारी रिलीजेस ना सिर्फ reliance entertainment की लेकिन दूसरे प्रोड्यूसर्स की भी, all these are subject to the collections of Roohi, Mumbai Saga etcetera etcetera being good. बड़े बजट की, बड़े स्टारकास्ट की फिल्म्स के नाम हम ले रहे हैं क्योंकि वो असली टेस्ट होगा कि पब्लिक सिनेमाघर में आने के लिए तैयार है या नहीं है। तो अब आप समझे क्यों हमने रिलीजेस वाले वीडियो में sooryavanshi का नाम नहीं लिया था while listing down the release dates.
तो सौ बातों की एक बात, अभी भी सवाल यही है कि sooryavanshi क्या सेकेंड अप्रैल को रिलीज होगी या नहीं होगी, और इसका सही जवाब किसी के पास नहीं है। एक या दो दिन में हो सकता है reliance entertainment announce कर दे, लेकिन सेकेंड अप्रैल को आ भी सकती है और ना भी आ सकती है।
और इसलिए हम कहते हैं कि अंदर की खबर, ट्रेड के अंदर की खबर जो आपको किसी चैनल पर नहीं मिलेगी वो इस चैनल पर मिलेगी। दोस्तों कैसा लगा हमारा ये वीडियो? कमेंट सेक्शन में जाकर अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा एंड हमें ये भी बताइएगा कि आपके हिसाब से अब sooryavanshi कब रिलीज होनी चाहिए। थैंक यू, शुक्रिया। और जैसा मैं हमेशा इन दिनों कहता हूं, stay safe, stay relevant and yes you said it, stay tuned.